और किसली क्लास में अमियर की कच्छवाहा बंच में सवाई जैसिंग और इश्वरी इसंग के बारे में पढ़ा था आज हम पढ़ेंगी सवाई माधू सिंग के बारे में जिनका शैशन राता 1751 से 1778 तक इश्री सिंग के मित्यु के बाद मिलहार राव हॉलकर ने माधू को दो जैनुरी 1751 को अमीर का शाशक बना कर उसे एक निश्चित धन राशी की मांग की तो नहीं दे पाय थी तो इनों ने क्या किया था इसर लाइट से पूपकर अपनी पत्नियों के साथ जान दे दी थी अपनी ठीक है उसके बाद जो मादो सिंग को इनों ने फिर से बठाय प्रसे उनसे क्या एक निश्चित धन राशी की मांग की तो वह भी वह नहीं दे पाया इसके कारण किया मराठो ने वहां पर जैपूर में उपद्रव कर दिया था 1770 में जैपूर की नागरिकों ने परेशान होकर मराठा सैनिकों का कतले आम कर दिया कि इसके अंदर जहर न मोंब्र 79,49 को महलार राव को हराया था इन्हों ने स्वाइ माधोर सिG'ne 1767 में ड्रंथम बोरदूर के पास स्वाइ माधो पूर नगर बसाया मोती बूंगरी महलों का निरमान करवाय है मोती बूंगरी महल का निरमान कुस्थन में हादत है कि सितला माता का मंदिर शीक है ज साथ जवाहर सिंग को हराया मादों सिंग का यह क्या था अंतिम युद्ध सा था इनका कामा का 15港 पर सिंग इसाथ फिट लंबा चार फिट चोड़ा कूर्था व्य पाजामा सिटी पैलेस में रखा वह है इसका ही निंगी बहुत जादा थी बहुत लंबे चोड़े तो इनका उता जो मिला वो कितना लंबा है साथ फिट लंबा और चार फिट चोड़ा है फिर आजाएंगे पित्वी सिंग के चुआहां दित्य जिनका सत्रा सो अर्शर से सत्रा सो अठतर तक जो इनका साशन रहा था उसके बाद मराठ्यों के सरवादिक आक्रमन जो होए थे इसके समय प्रताप के समय जिसने हुआ तूंगा का युद 28 जुलाई सफ्रा सो अठतर इसमें तूंगा दोसा नामक स्थान पर महाद जी सींधिया जो मराठ्या थे ने सवाई प्रताप सिंग के बीच में उद्वा और इस यु स्वाइल बेग प्रताप के साथ था अफगान का नेता तो इनके साथ था प्रताप के साथ था और प्रांसिसी नेता डी बॉइंड जो थे वो मराठ्यों के साथ थे और इस युद्व में जैपूर की सैना की बुरी तरह जायों पराजित हुए परवरी 1798 अंग्रीज किया था परताप सिंग जोदपूर की शाषक भीम सिंग से सहाइता लेकर आकरमन की त्यारी करने लगा इसका पता चलने पर क्या किया मराठ्यों फिर से आकरमन कर दिया जैसे उन्हें पता चला कि वो त्यारी कर रहे तो उन्होंने क्या किया फिर से उन पर जो युद्ध कर सब्सक्राइब कर वाले इस महल का वास्तुकार कौन थे उस्तार लाल चन थे नाम इनका भी आ सकता है और परताब का भी आ सकता है दोनों का ही आ सकता है कि किसमें जो हुआ मेल का निर्मान करवाया था और किसमें जो है वो इसकी वास्तुकार कौन थे उस्तार लाल चन थे फिर गंधर वबाईसी इनके दरबार में 22 कवी जो तिशी एंसंगीत तंग्यों के एक मंडली थी जिसे क्या कहा जाता है यह कुस्ष्ण आया हो है पहले भी गंधर वबाईसी के बारे में पिरए प्रताव सिंग के संगीत गुरु चांत खाते जिसे स्वर सागर की रचना की इन्हों संगीत सागर की रचना की उन्हों ने स्वर सागर की रचना की चान्त कहां ने और गणपती भारती ने क्या किया था संगीत चागर की रचना की इनके समल में बंचीह भड़्ञ निद्ध होए टंग, जमारी विवाद मिवार के महाराना भीम सिंग की पुत्री कुमारी के बिवाद को लेकर जगत सिंग दित्या ने अमीर खान पिंडारी की सहाइता से जोदपूर के मान सिंग को गिंगोली के युद में हराया था ये गिंगोली का युद पूछ लिया जाता है कि किसके कारण जो है वो यह विवाद का कारण बना था वो था कृष्ण कुमारी विवाद जैपुर को पिंडारियों और मराथों पिंडारियों ने भी हमला करना शुरू कर दिया इन्होंने इस्ट इंडिया कंपनी से संद्री कर दिया कर लेना शुरू कर दिया था 21 दिसम्मर 1818 को जगत सिंग्ग की बित्यू हो गए जगत सिंग्ग को बदनाम शाषक भी कहा जाता था इनका रसकपूर नामक वैश्या से लगाव था इसकी कारणिंग को बदनाम शाषक कहा जाता था इन्होंने जगपूर का आधा राज्या जगत सिंग्ग की नाम के सिक्के भी चलाए बाद में रसकपूर को चरित्रहिंग बताकर जग नाहरगड किले में कैद कर दिया गया पिर है सवाई जय सिंग दित्या 1818-1835 नाबालिक शाषक थे जगत सिंग्दित्य की मित्यू के समय उनके पुत्र ने होने पर उत्रा अधिकारी संगर्ष का अप्रारम हुआ और अप्रेल 1819 में बटियानी रानी के पुत्र होने पर उसे जैपूर का शाषक बनाया जो कि मतलब यही सब कुछ संभालती थी क्योंकि जैसिंग अभी क्या था बहुत ही छोटा था तो एक रानी के रूप में वही सब कुछ संभालती दे अर्च ववस्तास उधारने के लिए सुपा राम को जहन्युक्त किया बट्यानी राम निवास बाग की अधार शीला रखी पर आकरमन कर दिया जिसमें कैप्टन ब्लाक जो है वो मारे जाते हैं यह मठार सुस्तावन च्रांती पढ़ते हैं उसके अंदर भी हम यह पढ़ते हैं ठीक जैसे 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 जो है वह हस्तक शेप करना इन लोगों ने शुरू कर दिया जैसे यह बाहर निकले राजमहल से पर आकरमन कर दिया जिसमें कैप्टन ब्लैक जो थे मारे जाते हैं पिर सुवाही रामसिग जेत्त्री थे इनके ऑरिजिनल नहीं जो पहले राजा थे बाद में सारे के सारे इस तरह से आएंगे जैसिंग तित्याराम सिंगे नाबालिक होने के अरण प्रारमब में साशन संचालन के लिए मेजर जॉन डूडलो की अधक्ष्टा में रीजिन्स काउंसली का गठन किया गया। रूप लगाने का भी प्रियास किया था लाजस्तान में सार प्रतम कन्या क्रे विक्रे पर भी प्रतिबंद जयाओ जैपुर रियासत में लगाया गया। इसके बाद इनका अभी शेक किया गया। इनके बालिक होने तक देखो पहले लूडलो थे और फिर मेजर पिर चार्ड जोते इनको पॉलिटिकल एजेंड बनाया गया। पिर 1857 की क्रांटी ने सवाई राम सिंग दित्या ने क्या किया। क्रांटी के दुरान अंग्रेजों की सहायता की और अंग्रेजों ने कुछ ओकर जोग कोट कुतली की जाखीर ता सिर्थारे हिंद की जया इनको उपादी थी। मदर्सा एहुंडी नामक कला विधाले की स्थापना किस ने की थी सवाई राम सिंग दित्या ने की थी। बाद में इसका नाम राजस्तान स्कूल ओफ आर्ट्स कर दिया गया। बिटिश स्मार्ट प्रिंस ओफ वेल्स के जैपूर आगमन पर 1868 में जैपूर को कौन से रंग से रंग गया। बिटिश पत्रकार स्टेंडली रीड ने अपनी पुस्तक दर रॉयल टाउन ओफ इंडिया में पहली बार जैपूर के लिए पिंक सिटी शब्द का परियोग किया। स्टेंडली रीड पत्रकार थे उन्होंने इसके लिए पिंक सिटी शब्द का परियोग किया। स्मार्ट एडवर्फ अंचम ने जैपूर को क्या कहां गॉल्डन बर्ट कहां यह पूछ लेते हैं कई बार की गॉल्डन बर्ट किसने कहा है जैपूर को या पिंक सिटी किसने नाम दिया ठीक है। पर राम निवासबाग 1868 इसमी में अकाल राहत कार्यों में चार लाग की लागत से निर्मान करवाया गया था। Albert Hall, Prince of Wells की फर्वली 1876 में, जापुर, यात्तरा की स्मृति में, राम जिवास्बाद में, Albert Hall का निर्मान का है, Albert Hall का में पूछ लि trifled में इसको बनाया गिया था, तो Prince of Wells. 1878 में, राम प्रकाश थेयटर की स्थापना किई, यिराजसान का प्रत्तमफारसी थेयटर था. इनके काल में राम गर्ड बांध का निर्मान हुआ महाराजा कॉलेज, सस्कृत कॉलेज, मेडिकल कॉलेज की स्थापता की एक उस्कृत कॉलेज के प्रसिद अचारें पर अचारो के कारान जैपु दूसरी काशी कहलाता है ठीक है संस्कृत कॉलेज की प्रसिद अचारों की कारण जैपु जयो दूसरी काशी कहलाता है इनके समय में राज के परिशत का भी गठन हुआ और इनकी मित्यों कभूई थी 1880 में और नी संतान थे ठीक है इनकी कोई भी संतान नहीं थी पिर मादो सिंग दित्य 1880 से 1922 राम सिंग दित्य की नी संतान नित्य होने पर उनका दत्तक पुत्र वो दलिया हुआ पुत्र जयो मादो सिंग दित्य जैपुर का साशक बना जो इसरदा के ठापुर का पुत्य था और वास्तिक नाम था कायम सिंग इसका वास्तिक नाम पहले ने कहां गये थे इंग्लैंड गये थे इंग्लैंड गये तो वहां पर क्या है इनको पानी जो है वहां का सूप लेकर यहां यहीं से क्या करके लेकर गए ते दो चांदी के बड़े पात्रों के अंदर बहुत बड़े बड़े पात्र हैं जो विश्व के सबसे बड़े चांद हौल में जो की सिटी पैलस बना हुआ है जापूर के अंदर उसके अंदर रखे रहे हैं ये कुस्सन पूछा हुआ है पहले वे बनारस हिंदू विश्व उधाले के निर्मान ही तो मदन मोहन मालविय को पांच लाख रुपए का चंदा भी दिया था और उन्हें नाहर गड़ में अपनी नो प्रेमी कालताओं के लिए एक जैसे नो महलों का निर्मान करवाया था फिटी पहले जापूर में राजपूत मुगलवय यूरोपिय शैली में उन्निस सो में मुबारक महल का निर्मान करवाया डार्क टिकिट और पोस्ट कार्ट की श जैनम इनका इसरदा माधुपूर में हुआ था स्वाई माधुपूर में ठीकाने में क्या है 21 अगस्त 1911 को हुआ और मूल नाम है इनका मौर मुकुत सिंग अब सब दतक लिए हुए पुत्र चलेंगे ठीक है साथ दिसंबर 1922 को स्वाई सिंग माधु सिंग दित्ति के मित् थी 1869 में हुए थी परंतु कानूनी अधिकार कप दिया गया 1938 में दिया गया इनके द्वारा स्थापित के गई गुर्सवार सैना मान गार्ड में तित्ते विशुद में बर्मा साइप्रस पिटली आदी की तरफ से भाग लिया था गुर्सवार सैना का नाम पूश्किया ज पचायत कानून में बनाया इन्होंने महरानी गायती देवी कि निवास से तु मोति डूंगरी पर तक्त एशाही महलों का भी निर्मान करवाया गया निवास से तु बनाया गया था ये फिर जैपूर के एक ही करंड के दोरां जह 30 मार्च 1949 को जहाव जैपूर रियासत का रा पर गोड़ी से गिरने पर इंकी मित्यू हो जाती है निक्स क्लास में करेंगे मार वाड का राठूड राजवंश